तो नमस्का दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल एडवांस टेक में तो आज मैं करने वालों अन्बॉक्सिं पोर्ट स्टोन 352 जो की बहुत डिमांडेबल प्रोडक्ट है और हमेसा आउट ऑफ स्टॉक हो जा रहा है तो मैंने भी बहुत मुश्किल से बुक किया और इसे करीबन मुझे डिलीवर होते हुए 14 डेस का टाइम लग गया तो वैसे तो दिखा रहा था 24 डेस लेकिन 14 डेस के अंदर में मुझे डिलीवर हो गया और जो प्राइस था इसका बहुत आप अपन डाउन हो रहा था मतलब दुर्गापुजय की टाइम में दिमाले की ट लेकिन जब दिवाली आया तो इसका दाम बढ़ गया तो दूनों के दाम 1700 हो गया तो चलिए करते हम बॉक्सिंग तो इसे मैं ओपन करता हूँ कुछ इस तरह के डिपबा में आता है तो सिसे तरह के डिपबा में आता है यह ड़ा बॉट स्टोन 352 यहाँ पर लीखा हुआ और देखते हैं बॉक्सके अंदर में क्या मेंूदता है कि यह राख स्पीकर और साथ ही मैं अपको मेंता है एक यूजबी केबल चार्जिंग करने के लिए और मेंता है एक आक्स केबल और यह विल है तो विल में लास्ट में लिखाऊंगा और सब्सक्राइब तो यह कुछ कैटलोक है कि यह कुछ कैटलोक के बूट का क्या क्या वैरियंट है क्या क्या चीज मद्दीर करता है पूट ने के हेड़फोन स्पीकर इसी चीज मद्दीर करता है और यहां पर आपको एक साल के वैरिंटी मिल दिये और यह कुछ इंस्ट्रक्शन जो कि बहुत जरूरी है ऐसे तो सभी यूटुबर्स फेक देते लेकिन इसे भी पढ़ना बहुत जरूरी है तो यह तीन कलर में अवेलेबल है ब्लू और ग्रे एंड ब्लैक तो यहां पर एक इंस्ट्रक्शन दिया गया है चाजिंग से रेलेटे इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि फाइब मिनट विन दा पावर बोट्स तो बीप करेगा उसके बाद वो आटमेटिक आफ हो जाता है तो जब आप इससे चार्जिंग करते है तो रेड लाइट इंडिकेट करता है कि यह चार्ज हो रहा है और जब रेड लाइट बंद हो जाता है तो इसका मतलब वो फूल चार्ज हो गया है वोल्टेज देख लिए चार्जिंग वोल्टेज 5 वोल्ट 2 एंपेर है तो इसी चार्जर से आप चार्ज कर सकते है नाइन वोल्ट के चार्जर से आप नहीं कर सकते है तो आप इसे 5 वोल्ट या 5.2 वोल्ट के चार्जर से चार्ज करते हैं और यहां पर एक फाइल है जो की सपोर्ट करेगा और यहां पर दिया गया है यह 10 वाट का स्पीकर है और बैटरी वैकप देख लीजिए 12 आउस के बैटरी वैकप है और 1.5 से 2 आउस की टाइम लेगा चार्ज होने पर बैटरी देख लीजिए 22 मेज के बैटरी है और आप इस में मिली कड लग आ सकते है और के बैले के थूँआ आप स्वांग प्ले कर सकते है और दो स्पीकर को एक साथ कनेक कर सकते है यहां पर बहुत ही एक इंपर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि in order to have hearing production and an extended speaker life avoiding listening to song on maximum volume और आपको full volume पे song नहीं सुन रहा है इससे आपका speaker खराब हो सकता है तो आप 50-60% volume पे song सुनें वो more than enough है आपके लिए तो यह था यह रावा प्रोडक्ट दिख लिजे दो साइट बेस रेडियेटर है यह waterproof भी है और यहां पर आपको मिलता है यह ओक्सकूर्ट यहां पर है मिनी एस्बी चार्जर और यहां पर है आपका memory card लगानेगा तो यह टाइप सी नहीं है यह ओल्ड वर्जिन वाला है और चले करते हैं इसको power on power on, you've plugged into nirvana तो power on हो गया है तो इसमें मैं गाना नहीं प्ले कर सकता क्योंकि उसी phone से मैं record कर रहा हूं इसलिए मैं connect नहीं कर सकता तो यहां पर हलका हलका आपको indication दिख रहा है मतलब full charge है तो यह अगर दो रहता है दो light अगर blink होती है तो इसका मतलब है 50% charge है तो कुछ song sample में आपको सुना रहा हूं कि कितना loud है यह तो आप song enjoy करिये इसका प्राइस टुए बंडे था तभी मैंने पर्चेस किया था और अली यह 1700 का मिल ला है तो यह advanced बर्जन था woodstone 352 इसलिए मैंने इसे पर्चेस किया तो sound आपने सुना काफी loud है और आप इसे 50-60% पर ही सुने क्योंकि 100% volume पर आप अपना speaker को harm करेंगे और long term तक यह नहीं चलेगा तो इसलिए आप 50-60% पर ही सुने और आपको battery backup भी अच्छा मिलेगा और भी आपको आज का वीडियो आपको पसंद आए अगर पसंद आए जो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें थैंक्स फू वाचिंग स्टेटू इन वाचिंग वीडियो तिल देग बाई